प्रिय दोस्तों नमस्कार, आप कैसे हैं? मैं आपकी कुशलता की कामना करता हूं। आप देख रहे हैं हमारा चैनल Natural Gardening.
दोस्तों आप देख रहे हैं यह Adenium का पौधा है। पौधा हेल्दी है। आज मैं इसे सैलो चौड़े पॉट में रिपाट करूंगा। ऐसा इसलिए अभी CAUDEX मिट्टी में है। देखिए दोस्तों, ये CAUDEX जो नीचे का भाग है मिट्टी में है। इसे थोड़ा मिट्टी से ऊपर निकालना है। Adenium पौधे की खूबसूरती CAUDEX में होती है। CAUDEX जितना बड़ा होगा उतना ही Adenium का पौधा हेल्दी होगा। मेरा यह वीडियो आप पूरा देखें, स्किप ना करें, तभी आप इसकी पूर्ण जानकारी पा सकेंगे। अगर आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो ज़रूर बेल आइकन दबाकर सब्सक्राइब करें, जिससे हमारे हर नई वीडियो का नोटिफिकेशन आप तक पहले पहुंच सके। चलिए दोस्तों, पौधे को निकालते हैं। आराम से निकालना है। चारों तरफ से इसकी मिट्टी ढीली कर लेते हैं। पहले पार्ट को घुमा घुमा कर आराम से निकालते हैं। इसको आराम से निकालना है। ये देखिए। चलिए दोस्तों, इसकी मिट्टी निकाल लेते हैं। अब देखिए, ये CAUDEX भी मिट्टी में है। दोस्तों देखिए, CAUDEX है और CAUDEX का काफ़ी भाग मिट्टी में था। इसको थोड़ा हमने अब जब हम इसको रिपोर्ट करेंगे तो CAUDEX का यहाँ तक का भाग हम मिट्टी के ऊपर रखेंगे। जो फालतू की रूट्स हैं उनको निकाल देना है। थोड़ा थोड़ा निकालना है, ज़्यादा नहीं। दोस्तों इस बात का भी आपने ध्यान रखना है कि जिस टूल का आप प्रयोग कर रहे हैं, कटिंग कर रहे हैं, प्रॉपर तरीके से सैनिटाइज होना चाहिए। अगर सैनिटाइज नहीं है तो कटिंग पार्ट के ऊपर इन्फेक्शन हो जाएगा। कटिंग पार्ट के ऊपर आपके पास अगर कोई फंगीसाइड है तो आप उसका इस्तेमाल करें। अगर नहीं है तो देखिए, मैंने एक वन टीस्पून हल्दी टर्मरिक से देखिए ये घोल तैयार किया है। आप इसको पूरे रूट के ऊपर स्प्रे करना है। अच्छी तरह से कीजिए, अच्छी तरह से कीजिए। इसकी जगह पर अगर आपके पास हल्दी नहीं है तो आप दालचीनी के पाउडर का भी इस्तेमाल कर सकते हैं, एलोवेरा जेल का भी प्रयोग कर सकते हैं। जो भी आपके पास अवेलेबल है कर लीजिए। किसी भी प्रकार की कोई भी बीमारी इस कटिंग पार्ट के ऊपर नहीं होगी। दोस्तों रिपोर्टिंग के लिए आप इस मिट्टी का भी प्रयोग कर सकते हैं और अगर आप नहीं करना चाहते हैं तो दूसरी मिट्टी आप बना लीजिए। Adenium के पौधे को जिस पॉट में मैंने रिपोर्ट करना है, देखिए इसमें ड्रेनेज होल है।
और ड्रेनेज होल के ऊपर एक पत्थर का टुकड़ा लगा दिया है। ड्रेनेज होल इसलिए किया जाता है कि एक्सेस वाटर बाहर निकल सके और हवा का आवागमन प्रॉपर तरीके से हो सके। अब मैं आपको सॉइल कंपोजिशन की जानकारी दूंगा। देखिए आपके सामने है, एक भाग गार्डन सॉइल है, वेल ड्रेन्ड होनी चाहिए, धूप में सूखी हुई होनी चाहिए। दो भाग देखिए मैंने लिया है रिवर सैंड, एक भाग गोबर की खाद है, इसकी जगह पर आप वर्मी कंपोस्ट ले सकते हैं। दोस्तों Adenium के पौधे को ऐसा फर्टिलाइज़र चाहिए जिसमें फास्फोरस की मात्रा भी हो, पोटेशियम की मात्रा भी हो और नाइट्रोजन की मात्रा भी हो। इसलिए आप गोबर की खाद या वर्मी कंपोस्ट लीजिए। देखिए वन टीस्पून इतने बड़े पॉट के लिए मैंने हल्दी टर्मरिक का लिया है। हल्दी इसलिए ली जाती है कि इसमें एंटीफंगल और एंटीबैक्टीरियल गुण पाया जाता है। और देखिए हाफ टी स्पून मैंने डी ए पी का लिया है। डी ए पी इसलिए लिया जाता है दोस्तों कि इससे पौधे की ग्रोथ बहुत अच्छी होती है। इनको सबको एक में मिक्स करना है। दोस्तों इसको अच्छी तरह मिक्स कर लिया है। अब इस पॉट में भरेंगे। थोड़ी मिट्टी इसमें डाल दिया है। दोस्तों अब इस Adenium के पौधे को हम मिट्टी में लगाएंगे और यहाँ तक देखिए CAUDEX का यहाँ तक का भाग हम मिट्टी के ऊपर रखेंगे। देखिए अब इसमें मिट्टी डाल देते हैं चारों तरफ। ये डिजर्ट का पौधा है, इसलिए इसमें रिवर सैंड की मात्रा दो भाग रखी गई है। अब थोड़ा पानी दे देते हैं इसमें। पानी इतना देना है कि नीचे के सरफेस तक पानी पहुंच जाए। अभी आपने देख लिया, आपको पूरा CAUDEX इसका दिखाई दे रहा है। अभी इसे दो दिन के लिए ग्रीन नेट के नीचे रखना है, उसके बाद इसे धूप में निकालना है। दोस्तों इस बात का हमेशा ध्यान रखना है कि Adenium की पौधे की रिपोर्टिंग हर वर्ष जरूर करना है। ऐसा इसलिए कि जो CAUDEX का भाग है उसे मिट्टी से हमेशा थोड़ा सा ऊपर निकालना है। अभी आपने देखा Adenium पौधे की रिपोर्टिंग कैसे की जाती है, CAUDEX को कैसे मिट्टी के ऊपर रखा जाता है। मेरा ये वीडियो आपको कैसा लगा? अगर अच्छा लगा तो लाइक करें, शेयर करें और सब्सक्राइब करें। हैप्पी गार्डनिंग, टेक केयर। फिर मिलते हैं नेक्स्ट ऐसी ही इंटरेस्टिंग वीडियो में। तब तक के लिए धन्यवाद। आप देख रहे हैं ये Adenium का पौधा है और इसे मैंने चार दिन पहले रिपोर्ट किया था। देखिए इसके CAUDEX को मैंने ऊपर किया था, आपके सामने है, और पौधे की कितनी अच्छी ग्रोथ है। आप देख रहे हैं यह Jade Plant है। इसके केयर की भी जानकारी मैंने आपको अपने वीडियो में दिया था। देखिए कितनी अच्छी ग्रोथ है।